नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सनमार भगवान सिव सावन के महिने में सो परिवार प्रत्वी लोग पर रहते हैं सिवालाय में रहते हैं और भक्त सिव जी को प्रसंद कर अपनी मनो कामना उनसे कहते हैं और वो पूरी भी होती है लेकिन सिव जी को कुछ ऐसी बस्तुए हैं जो जरूर अर्पित करनी चाहिए शिव को सबसे प्री महिना स्रावन का महिना है और इस महिने में भगवान सिव को कुछ ऐसी बस्तुए हैं जो आप जरूर अर्पित करें सिव देंगे वर्दान लेकिन कुछ ऐसी बस्तुए हैं जो भूल कर भी अर्पित ना करें जाती है शिप पूरान की विधेश्वर सहीता में लिखा है कि स्रावन माह में करकरासी में सुर्य के होने पर भगवान सिप के साथ अंबिका का पूजन करें वे संपूर्ण मनोवांचित भोगों और फोलों को देने वाली हैं और संपन्नता स्वास्त प्रगति की इक्षा स्रावन माह में तो इस बार स्रावन माह चुकि रविवार के दिन से प्रारंब होगा और रविवार के दिन ही समाप्त होगा ऐसा योग बहुत कम होता है अब ऐसे में जिनकी कुंडली में चंद्रमा नीच का है पाप गरहों से युक्त है इस योग में उन्हें भी लाव हो चुकि पहला सोंबार 26 जुलाई को है दूसरा सोंबार 2 अगस्त तीसरा सोंबार 9 अगस्त और 4 सोंबार 16 अगस्त को है अब सिव सत्य हैं सिव सवर्पन हैं त्याग हैं परिभासित होने से परे हैं और सास्त्रों में कहा गया है कि जिस तरह सत्य और सक्ति एक दूसरे के बेग कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं सिब्लिंग पर क्या अरपित करके आप किस मनो कामना को पुरी कर सकते हैं सिब्लिंग पर दूद अरपित करने से आरोग्य की प्राप्ति होती है यानि आपका स्वास्त अच्छा रहता है अगर आप दही अरपित करते हैं तो जीवन में खुसियां हर्स लास की प्राप्ति होती है यानि कि आपका सुक्र बेहतर होता है और भौक्ति सुक्सादन आपक करता ह। अगर आप सहद रप्त करें तो आपकी संदर आपका खुब सूर्थी बरता है। आपकी जवानी में मिठास बड़ती लोग प्रियता बढ़ती चलि अगर आप चाहते हैं कि जीवन में खुब सुक्षमृद्धी एस्वरी की प्राप्ति होती रहे तो सिबलिंग पर सक्कड या फिर गुड की डली अर्पित करें ऐसा करने से जीवन में सुख और धन की कमी कभी नहीं होती चाहे आप कैसी भी स्थिती में हो सिबलिंग पर अगर स्रावन माह में आप इत्र अर्पित करते हैं तो धर्म की प्राप्ति होती है इत्र अर्पित करने से जीवन में उमंग बढ़ता है खुसियां आती है और अगर सुगंधित तेल अर्पित करें तो धन धाने की बिर्दी होती है बहुत इक सुग बढ़ते ह चंदन अरपित करने से समाज में यसमान समान बढ़ता ही चला जाता है वैसे तो भगवान सिब की पूजा में सबसे ज़्यादा भांग, धतूरा, दूद, चंदन और भस्म अरपित करने का विधान है भगवान सिब को बैरागी भी कहा जाता है और सिबलिंग में आम जीवन में जो इस्तेमाल चीजे होती है उसको नहीं चड़ा जाता तो चलिए हम जानते हैं वो कौन सी चीजे हैं जो बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है संख से भूल कर भी सिब जी को जल्मत अरपित कीजिए भगवान सिब ने संख चूर नामक असूर का बद किया था और संख को उसी असूर का प्रतीक माना जाता है जो कि भगवान स्री हरी का भकता इसी लिए भगवान सिब की पुजा में संख इस्तेमाल नहीं होता है चाबल टुटा फुटा हुआ बिलकुल भी इस्तेमाल ना करें सिब्की पुजा में पहले से आप चुनकर रख लें एकदम साबूत होना चाहिए और सास्त्रों में लिखा है टुटा हुआ चाबल और सुद्ध होता है तुलसी के पत्ते सिब जी की पूजा में तुलसी के पत्ते अरपित नहीं किया जाते क्योंकि भगवान विश्णू ने तुलसी को पत्नी के रूप में सुईकार किया है हल्दी इस्त्री लिंग है और सिबलिंग पर कभी भी हल्दी नहीं अर्पित की जाती क्योंकि हल्दी मांगली चीजों में यूज होता है सिंदूर को भी कुम-कुमसिंदूर जो सोभागे का प्रतिक है और शिपजी भैरागी है इसलिए सिफactic को कुम-कुम और पित नहीं किये जाते हैं नारियल का पानी देखे नारियल तो आप चला सकते हैं लेकिन फोड़़्कर पानी अर्पीत करें ऐसा करने से राहू केतु की समस्या से मुक्ति मिल जाती है बाद में इस लौंग को उठाकर अगर आप घर में पुजा करते हैं तो पास के किसी मंदिर में रखाएं या फिर कहीं मिट्टी में दबा दें सिबलिंग पर अगर आप चंदन अर्पीत करें तो समाज में यस मान समान बढ़ता ही चला जाता है चंदन अर्पीत करने से मस्तक ठंडा रहता है आपका चंद्रमा बेहतर होता है और अगर आप सिबलिंग पर भांग अर्पीत करते हैं तो समस्त पापों का नास होता है पुल्एrya समाप्त होती है अगर आप आउला अरपीड करें चखूंलय पाहिए सब्क्राइब happiness रुप्त होती है। गन्य का रस अरपित करने से सिभलिंग पर आपके जीवन में मिठास बढ़ती है सुखों की प्राप्ति होती है और परिवार के सदस्यों के मध्य प्रेम भी बना रहता है गेहुम चढ़ाने से बंस ब्रिद्धी होती है और योगी संतान की प्राप्ति होती है एक मुठी गेहूम अरपित किया जा सकता है सिबलिंग पर अगर आप चावल अरपित करते हैं एक भी दाना अरपित कर दें तो जीवन में धन सुख समरिद्धी की कमी कभी नहीं होगी अगर काला तिल अरपित करें तो समस्त पापों का बिमारियों का नास होता है सिबिलिंग पर अगर आप बेलपत्र अरपित करें जो कि सिब जी को सबसे प्री है तो सभी संकट दूर होते हैं बेलपत्र पांच जगह अरपित किये जाते हैं गनेज जी को, सिब जी को, जलाधारी पर और नंदी महराज को और सिपजी के माथे पर अगर आप समी के पत्ते अरपित करते हैं तो जीवन में बस यह समझने की सौर्ण दान केतना पूर्णे मिलता है और किसी चीज़ की कभी कमी रहती ही नहीं इसलिए जहां तक संभव हो आप जो समी का पूस्प होता है एक ग्यारा समी के पूस्प अगर सिवलिंग पर आप जैसे की चार सौंबार हैं किसी भी सौंबार के दिन चरहा देते हैं तो उसके लिए आपको बस समी के पौधे तक ही जाना है हलांकि ये मार्केट में खरिद के नहीं मिलता आपको किसी पौधे को देख कर रखना है और वहीं से तोड़कर अरपित करना है समी का पूस्प अरपित करने से सिवलियती प्रसंद होते हैं वैसे पत्ते से भी आप काम चला सकते हैं और जो जो अरपित करने से वैसे तो अगर आप एक लोटा जल में थोड़ा सा कुसा घास डाल कर सिबलिंग पर अरपित करें तो पित्री दोस्प समाप्थ हो जाता है पित्री लोग संतुष्ट होते हैं और आप पर किरपा बढ़साते हैं कमल का पुस्प अरपित करने से जीवन में धन, मान, समान, एस्वरे सब कुछ बढ़ता है क्योंकि कमल का पुस्प सरीहरी को भी पसंद है और सिबजी को भी तो सुख सांती सम्रिद्धी बढ़ती है हर सिंगार का पुस्प भी अरपित करने से आपका सुक्र बेहतर होता है क्योंकि ये सुगंदित पुस्प है और एस्वरे बढ़ता है अगर आप चमेली के पुस्प अरपित करते हैं तो जीवन में सुख सम्रिद्धी दोनों ही बढ़ता चला जाता है तो सिपजी पर अगर आप उनके सबसे पसंदिदा धातूरे का पुस्प या धातूरे का फल अरपित करें तो सुयोग्य संतान प्राप्त होता है जो कुल का नान रोसन करता है तो आपको भी अगर धतूरे का पुस्प या फिर फल मिल जाए तो सिपजी को जरूर अर्पित करने से मन चाहे संतान की प्राप्ती भी होती है आंकडे का पुस्प से अगर उनका स्रिंगार करे तो जीवन के सभी सुख मिलते है पित्रों को मोक्ष की प्राप्ती होती है सफेद या बैगनी जो भी आकड़ा मिल जाए उसी से सिप जी को मनाईए अलसी का पुस्प अगर सिप जी की पूजा करें तो सभी देपताओं का आप प्रिय हो जाते है यानि सभी देपताओं का आशिरबाद आपको मिलता रहता है अगर आप अप्राजिता का पुस्प अरपित करते हैं तो सत्रु विरोधी सांत रहते हैं और इसके साथ ही अगर आप बेले के पुस्प से उन्हें पूजते हैं तो मन चाहा सुन्दर जीवन साथी मिलता है कनेर के पुस्प अरपित करने से जीवन में एक खुसियां आती है और सत्रु विरोधी सांत रहते है मोरपंख अरपित करने से जो स्री कृष्ण के माथे पर बिरासते हैं तो अगर सिब जी को अरपित किया जाए तो सत्रु विरोधी भी सांत रहते हैं और आपका सुख बढ़ता है केला अरपित किया जाए तो संतान का सुख मिलता है तो सिब जी को अकसर ही आप जल और बिलपत्र अरपित करते हैं लेकिन कुछ ऐसी बस्तों जो अरपित नहीं करना चाहिए जैसे की सिंदूर इसके साथ ही सिबलिंग पर आप संग से जल अरपित नहीं कर सकते तुलसी का पत्ता नहीं अरपित कर सकते तूटा हुआ चावल अरपित नहीं कर सकते और लाल चंदन और केतकी कपुस भी अरपित नहीं कर सकते नारियल तो अर्पित कर सकते हैं पर नारियल फोड़ कर जल ना चड़ाए इलाइची अर्पित करने से सुक बढ़ता है, सुक्र मजबूत होता है और पान का पत्ता पूजा करने के बाद लास्ट में पान के पत्ते पर एक सिक्का थोरी सी मौली धागा, थोरी सी मीठी बस्तू और लॉंग इलाइची रखकर दक्षिना के रूप में उन्हें समर्पित करें तो आपकी पूजा संपूर न हो जाती है लाल गुढ़हल कापुस पर पित करने से सत्रू विरोधी सांत रहते हैं और अगर आपके कुंडली में काल सर्फदोस हो तो चांदी के या तामबा का नाग नागिन का जोड़ा सिबजी को अरपित कर दे खासकर अगर उस दिन नाग पंचमी हो तो आपका काल सर्फदोस भी सवाब्त हो जाता है अगर किसी को स्वास्थ की समस्या है तो जल में पांच पीपल के पत्थे डाल कर जो बैक्ति बीमान है, मानसिक या साइरी डीक रूप से उनके उपर से आप पांच बार वार ले और सिब्लिंग पर चरहा दें तो उनका स्वास्थ की समस्या दूर हो जाती है अगर हरा मुंग अर्पित करते हैं सिविलिंग पर आपका बुद्ध की समस्या समाप्त होती है आपकी वानी का तेज बढ़ता है आपका बुद्ध बेहतर होता है और हर तरफ आपकी पूछ होती है अगर आप सिभलिंग पर अभीर गुलाल अरपित करते हैं किसी भी कलर का अरपित कर सकते हैं आपका सुक्र बेथर होता है अगर कोई बैवाहिक जीवन में कष्ट हो या सुक्र आपका नीच में हो तो वो ठीक हो जाता है धिरे-धिरे खुसिया आने लगती है च्छिवन में आंधेरा कभी नहीं कि पूरे सावन में आप पास की किसी भी मंदर के शिछी पर या मंदर में ही जाकर एक रिची यह तो SI हम आपसे विदा लेते हैं जानकारी अची लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिए अपनों से वीडिो को सेअ kiedy करें दनिवा